नमस्कार, स्वागत है आपका JilitOfficial में। दोस्तों आज के इस episode में हम बात करेंगे इंडियन रेलवे ने जो सारी गाड़ियां चलाई थी, यानी कि जो स्पेशल ट्रेनें चलाई थी, जो फंसे हुए लोगों को, श्रमिकों को अपने अपने राज्य, अपने अपने घर वापस लाने के लिए जो गाड़ियां चल रही थी, उनमें बहुत से नियमों में आज से बदलाव हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, मुझे लगता है ये नियम जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि यहाँ आपको कुछ फायदे हैं तो कुछ है नुकसान। आप इस वीडियो को पूरा देखिए, फिर आप मुझे ये बताओ कि इसमें से क्या है आपका फायदा और क्या आपको नुकसान पहुंचा सकती है। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं कि ये जो भी कुछ नियम यहाँ पे नए नियम लागू हैं वो 12 मई से चलने वाली ऐसी स्पेशल ट्रेन्स पर लागू हैं और इनके नियम मिलते जुलते हैं जो 200 गाड़ियां चलने वाली है, जिनके बारे में मैंने आपको कल बताया था। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हो तो यहाँ I card में जाकर देख सकते हो, इनसे मिलते जुलते हैं यहाँ इनके नियम। अगर इन नियमों की बात करें तो सबसे पहला जो नियम है वो है आरएसी में यहाँ पे परमिशन दे दी गई, यानी कि इजाजत दे दी गई है लोगों को सफर करने की इन ऐसी स्पेशल ट्रेन में। साथ में दोस्तों सिर्फ आरएसी की बात नहीं है, 7 दिन पहले जो बुक हो रहा था अब उससे 30 दिन कर दिया गया, यानी कि एक महीने पहले तक आप इन गाड़ियों में टिकट बुक कर सकते हो। दूसरी जो बात है दोस्तों, यहाँ करंट टिकट अवेलेबिलिटी का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, यानी कि एक चार्ट इन गाड़ियों में बनेगा 4 घंटे पहले, दूसरा बनेगा 2 घंटे पहले गाड़ी के खुलने से। अब यहां क्या होता है, 4 और 2 घंटे के बीच में जो 2 घंटे का गैप मिलता है, इस बीच करंट अवेलेबिलिटी में आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, इनमें आप भी टिकट बुक कर सकते हो जो कि पहले नहीं था। अब रही बात ticket booking की, तो आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो कि पहले सिर्फ और सिर्फ आईआरसीटीसी का मिल रहा था। यहाँ पे दोस्तों आपको काउंटर से मिल रहे हैं जो कि काउंटर्स खुल चुके हैं, यहाँ आपको मिल जाएगा। साथ में एजेंट्स भी इसका टिकट बुक कर सकते हैं, पोस्ट ऑफिस के जरिए से भी आप अपना टिकट बुक करा सकते हो, वाईटीएस के यानी कि यात्री टिकट सुविधा केंद्र, और साथ में सीएससी से भी टिकट बुक हो सकेगी। पहले की तरह इनमें तत्काल या प्रीमियम तत्काल की ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। खैर दोस्तों ये तो थे नए रूल्स, लेकिन यहाँ पे जो परेशानी की अगर मैं बात करूं तो वो ये है कि आरएसी टिकट्स के साथ में जो लोग सफर करेंगे, क्या उन पैसेंजर्स के साथ में सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जा सकता है? क्योंकि यहाँ कम जगहों में ज्यादा लोगों को सफर करने की इजाजत रेलवे दे रही है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो सोशल डिस्टेंसिंग का जो भाई यहाँ पे मतलब मुझे लग रहा शायद पालन नहीं हो सकेगा या फिर अच्छे से नहीं हो सकेगा। हालांकि रेलवे अगर कुछ अलग से कुछ सुविधा करती है तो वो बात और है, लेकिन इसके बारे में अभी कुछ बताया नहीं गया है। लेकिन हाँ, अगर उस नजरिए से देखा जाए, उन लोगों के नजरिए से जो इस वक्त बाहर फंसे हुए हैं, तो उनके नजरिए से वो भी सही है कि चलो भाई कम से कम घर तो पहुंच रहे हैं, जैसे भी पहुंचे पहुंच रहे हैं। लेकिन दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि घर पहुंचिए बट सही सलामत पहुंचना जरूरी है। कोविड नाइन्टीन के साथ घर पहुंचने से अच्छा है अब जहां हो जैसे हो वैसे ही रहो, क्योंकि जहां हो जैसे हो कम से कम खुद पर तकलीफ आप ढो रहे हो, लेकिन घर जाओगे कोविड नाइन्टीन के साथ में तो भाई समझ लो घर वालों को भी परेशानी में डाल सकते हो। हालांकि घर जाने के बाद भी तो क्वारंटाइन सेंटर में रहना पड़ता ही है। तो खैर कोई बात नहीं है, जो भी हो आपकी राय इस बारे में आप मुझे प्लीज कमेंट करके बताना। एक और बात आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, जो श्रमिक स्पेशल ट्रेनें चल रही थी उनमें जो लोग सफर कर रहे थे या फिर जो भी गाड़ियां चल रही थी, मैं देख रहा हूं बहुत से लोगों को रास्ते में काफी ज्यादा परेशानी हो रही है। यानी कि ट्रेनों को 8-8 घंटे 10-10 घंटे प्लेटफॉर्म पर या फिर प्लेटफॉर्म से बाहर खड़ा कर दिया जा रहा है। आखिर किस लिए? जाहिर सी बात है कुछ प्रॉब्लम होगी, लेकिन रेलवे को अपनी परेशानी के साथ में लोगों की परेशानी का भी ख्याल रखना जरूरी है, क्योंकि भूख और प्यास के साथ ये लोग लड़ रहे हैं। और एक बात दोस्तों, फ्लाइट टिकट्स की बुकिंग शुरू हो चुकी है। मैं बहुत ही जल्दी एक वीडियो में क्रेडिट सेल से लेकर के उड़ान भरने तक हर एक जानकारी आपको देने वाला हूं। आज के इस episode में सिर्फ इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, इस जानकारी को दोस्तों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर करें। चलता हूं, फिर मिलूंगा एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।